सब्सक्राइब देखते हैं सब्सक्राइब आप फ्री रहें कोई टेंशन मत लीजे सब्सक्राइब लेकिन इसके बाद आप जो फिल्म बढ़िया था लेकिन इसके बाद आप जो फिल्म बनाने वाले हैं क्या वो भी इतनी ही बढ़िया होगी मेरे हाथ में यह सर्फ एक फाइल नहीं है यह मेरी जिंदगी है इंस्पाइड बाइट्रू स्टोरी सर जब दो दिल एक दूसरे से प्यार करते होना तो वो दो नहीं एक हो जाते हैं यह होती है एक सची प्रेम कहानी जिसके उपर यह फिल्म है जब एक इंसान किसी दूसरे इंसान पर भगवान जितना भरोसा करने लगे और उसे पूझने लगे इसी को प्रेम कहते हैं मतलब साहस विश्वास और सेंच शीलता जिसे वज्व भी ना तोड़ सके उसी को प्रेम कहते हैं कुझ कि कुझ कि कुझ कि था था थो आप ऊस्टे दर्जन तीस रुपए दर्जन सस्ता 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 थीजर ऐस था अब कि लिए दिए चाहिए पीदे हैं साथ में गंगाधर को भी लियता ठीक है ठीक है आव आव सीनु गंगाधर यह देखो कौन तुम्हारा इंतिजार कर रहा है यह सब लोग बच्पन के दोस्त हैं यही पर जन में हैं और यही पर बड़े हूए कुछ चोटा मोटा काम करके यह लोग अपनी जिंदग गुजार रहे हैं यह फोटो देख जरा कि क्रिश्णा क्रिश्णा क्या किसे स्कूल में अभी सीटी नहीं आती थी चो हर रोज मास्टा जी से मार खाता था आज वो इतना बड़ा आदमी बन गया है चाहे जोबियो हमारा एक दोस्त आज इतनी बड़ी पोजिशन पर पहु वो इसी डिरेक्टर के साथ असिस्टिंट डिरेक्टर है तुझे याद है ना हमारे क्लास में वो सुजाता नाम की कलड़की थी हां वो लक्षमी सुजाता आई-एस पास करके गुजरात में कलेक्टर बन गई है हमारे साथ जो लोग पढ़ते थे साब कही न कहीं सेटल हो वे, बच्पन का दिन कितने अच्छे थे ना, मैं तो सोच रहा हूँ हम लोगों को एक बार मिलना ही चाहिए. अरे यार, सब लोग पतानी कहां कहां सेटल हो गए होंगे, उन सब से मिलना पहले जितना आसानी, क्या पता हो पहचाने भी नहीं? तु सही बोल रहा है, महेश. अरे, ऐसा क्यों सोचते हो, हम सब मिल करी रहेंगे. मैं आपके विचारों की कद्र करती हूँ, लेकिन प्राक्टिकली देखने जाएं तो ये मुश्किल है. इतने पुराने स्टूरेंस उनके वही पुराने अड्रेस पर मिल जाएं, इस बात की गुंजाईश बहुत कम है. मेरी बात मानिये, तु रहने दीजे. मैठम, आप उसका एड्रेस देदीजे, हम लोग कुछ भी करके उसे धून लेंगे मैठम. ओके. चल ठीक है, अब पहला फोन किसको लगाओं, बता. वो कृष्णा को लगा, ABCD वाला वही जो USA में है. क्ष्राइब दियुजक्या Sahot क्ष्राइब तूबिध तूजकरे mamy सबfry섯 कि उसके रवाओ क्ष्राइब तुब ऑदूमिग तूफ कैंप इस और झाउ शम्यों Sig começar किस्क्राइब तंड गुरłem क्या बाई अमेरिका जाकर तू हम सबको भूल गया क्या ज़रा याद करना है दिमाग पर जोर लगा कौन बोल रहे हैं आप अरे बच्पन में तेरी साइकल चुरा कर जो फिर्म देखने गया था ना वही साइकल चुर बोल रहा हूं है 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 सीनु तू बात कर रहा है क्या हा सीनु कैसे हो हां हम लोग ठीक हैं तू बता तू है एक दम बढ़िया हो अपने चंदू जिलानी घंगाधर यह सब लोग ऐसे हैं अरे वह सब लोग एकदम अच्छे हैं और सुन तुझे पता है मने फोन क्यों किया है हम सब बच्पन के आशारी हम दोस्त मिलकर हानीब्व।। कर रहे हैं। 小집 में सतन फ्रेंड मिलकर फंक्शन करते थे न हालीम।। तुझे भी आना ही पड़ेगा। ॐ फंक्शन कब है। इस मेने की 15 तारिश को है भाई। असको कि बुलायाँ है । अ हम शेकन से और रादा भी। हाँ, राधा को भी बुलाया, भाई, हाँ, मैं जरूरूराओंगा हाँ, बुलाया, बुलाया, जरूरूरूराओंगा, अङ।ाria मा, मा, आप कहा हो मा, अरे वा, देखो तो कितना खुश हो रहा है, जरूर ये इंडिया जा रहा हो गए, तेरे पापा को पता चल लही गया, हाँ पापा, प्रोग्रम कल ही फिक्स हुआ है, क्रिशनपुरम के स्कूल में एक छोटा सा फंक्शन है, उसे अटेंड करके एक हफ् कितने सालों बाद, आज मैं खुद के करीब जा रहा हूं, मैं अपने मिट्टी के पास जा रहा हूं, सबको अपना गाहाँ अच्छा लगता है, लेकिन मेरे लिए, मेरा गाहाँ, मेरी चाहत है, मेरी चान है, मेरी आराधना है, उसकी यादे, मेरा घर, मेरा स्कूल, मेरे टीचर्स, कृष्णामा, फ्रेंड्स, सबको मिलने जा रहा हूं, और उन सबसे मिलने से भी ज्यादा, मुझे उस पल का इंतिचार है, जब मैं फिर से राधा से मिलूंगा, कहां हो तुम राधा? यह बस्टॉप तब ऐसा नहीं था, यहां कितना कुछ बदल गया है, कुछ कहानियां यहां से शुरू होती है, और यहीं पर खत्म हो जाती है, लेकिन मेरा प्यार गाउं से शुरू हुआ था, और आज देखो, मुझे यहीं पर लाकर खड़ा कर दिया, यह बस्टॉप शा यहां देता है, बारिश में च्छाता देता है, और जिन्दकी भर एक प्यार की तरह याद भी रहता है, यहीं से जोड़ी बहुत सारी यादे है, मेरा सफर यहीं से शुरू हुआ था, कर दो झाल झाल यह सब हैं मेरे स्कूल के टीचर्स जिनों ने मुझे शिक्षा के साथ साथ संसकार भी दिये यह रागभेंदर सर आज मेरा जो स्टेटस है मेरी इतनी शोहरत है यह सिर्फ और सिर्फ इन ही की बदौलत है यह है लक्षमी नाराएंड सर बोर्ड पर स्पेलिंग लिखनी है सबसे पहले कौन लिखेगा ओए क्रिश्ना तू आजा बेटा राम लिखना है मुझे राम और रम का फरक नहीं पता था लेकिन इन्होंने मुझे अच्छे से समझाया राम लिखने के लिए कहा तो रम लिखता है जो मेरे लेट में खड़ा है वोई है मेरा बेस्परेंड चंदू यह फिल्मों के पीछे पागल है जिस दिन हमारा इसके साथ अटेंडन्स मिस हो गया तो समझ लो की दीवार पर से फिल्म का पोस्टर भी बदल गया सुपर स्टार की फिल्म तेकरने जरूर जाएंगे अगर गय ना तो मास्टर जी बहुत मारेंगे अब मारेंगे तब ना जब उन्हें पता चलेगा हम लोग अभी यही से भाग लेते हैं रेडी हो ना रेडी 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 कैमरा स्टार्ट एक्शन अरे जिलानी पैसे देरे तू लेकर आया था ना मेरे पास कुछ नही है पैसे नहीं तेरे पास वान टू थ्री पागो अरे कहां बाग रहा है क्यों रे सबके पैसे कौन देगा मुझे तो कुछ भी नहीं पता दादी मुझे उन्होंने साथ बुलाया इसलिए मैं आ गया मुझे लगा उनके पास पैसे होंगे मेरे पास पैसे नहीं है आप चाहे है तो इसे रख लीजिये बहुत भूख लगी है बेटा यह ले-र खाल ले नहीं दादी नहीं मेरे पास आपको देने के लिए पैसे नहीं है दादी पैशे देने की जिरुरत नहीं बेका तू बस पैट भरहर के खा मेरे बच्चे पैट भरके खा तेरे जैसे प्यारे बच काम है हमें बाजार जाना है चल यह स्कूल है कोई आपका गार्डन नहीं मैं यहाँ पर पढ़ा रहा हूं और आप अंदर आकर अपने बेटे को ले जा रहे हैं तभी इस नाम की चीज नहीं है क्या बास्टर जी मेरा बेटा बहुत होश यार है बिना पड़े नमर लाता है प पास राम बाबू पास मोहन पास सोमू पास चंदू पास येस कृष्णा फेल है मैं फेल हो गया सर अब मैं घर जा सकता हूं ना अब अब पकड़ो इसको अब बच्चे कम हो गया है इसे एट में डाल दो सोचा था स्कूल से निकाल देंगी तो पापा के साथ थोड़ी खो तो आप तुम लोग बच्चे नहीं रहे अब तुम लोग बड़े हो गए हो समझ में आ गया ना अगर तुम में से कोई हाफ पैंट पहन कर आया है तो वह खड़ा हो जाए क्यों फुल पैंट पहन कर क्यों नहीं है मेरे पापा ने सिल्वा कर नहीं दी सर बोले तेरे पास चड़ी है ना पैंट पहन कर क्या तीर मार लेगा तो यह चड़ी पहन कर तू तीर मार लेगा क्या इसे भी उनके हाथ में दे आना चाहिए था न्यू एड्मिशन सर नमस्ते सर नमस्ते बिटा क्या नाम है तुम्हारा राधा वेरी गुड नेम जाओ जाकर बैट जाओ भारत देश की राजधानी कौन सा शहर है है क्रिष्णा सर तु जवाब दे पता नहीं सर गधा कहीं का राधा तुम बताओ बिटा नियो दिल्ली सर वेरी गुड राधा की तरोश्यार बनो तु इधर आ नालायक कहीं का शर्म नहीं आती है तुझे राधा इधर आव बिटा इस गधे को जरा अकल आ जाए इस एक चमा जाए था उपर से सर ने उसको मेरे सामने खड़ा करके आखों में आखे डाल कर देखने का मुखा दे दिया राधा की मासूमियत को तेक कर मुझे उस वक्त बहुत ही सुकून मिल रहा था और उसी दिन से वो राधा मेरे दिल में बस गई इज़त का सवाल था और लड़किय प्रदेश की राधानी न्यू दली आंदर प्रदेश है द्रबाद का नाटक बैंगलरू तमिलनारू चनए ओडिसाब हुवनेश्वर बेस्टमेंगोल कोलकाता माराश्ट्रा मुंबाई गैलाक्ट वैंडरम जार्खन राची पंजाब चंडिगड गुज्राद प्रदेश के नाम भी बोलूँ क्या सब्सक्राइब चल इधारा सब्सक्राइब अब मिला मुझे अप्रीसियेशन मैं भी खुश हुआ सर ने कंधे पर हाथ रखकर मुझे शाबाशी लिए राधा वी बहुत खुश हुई उस वक्त ऐसा लग रहा था कि मैं बाल-चंद्र क कि कोई फिल्म देख रहा था उसके बाद तो सर से मार की जगा शाबाशी लेने के लिए और राधा को इंप्रेस करने के लिए मैंने पढ़ाई शुरू कर दी अब जो लड़की पसंद आई है उसके साथ जान पहचान तो बढ़ानी पड़ेगी इसलिए उस उम्र में जो मेरे दिमाग में आया वो मैंने किया किसी ने हवा निकाल दी क्या मैं हवा भर दू हम राधा से दोस्ती करने के लिए मैंने कितनी बार हवा निकाली और कितनी बार हवा भरी थी मुझे भी नहीं पता पर उसे देखते हुए जब मैं हवा भरता था तो मेरे दिल को बड़ा सुकून मिलता था okay thanks yes झाल झाल जाल झाल मैं तुम्हें ये रेनॉल्ड पेन गिफ्ट कर रहा हूँ ले लो थैंक यो कृष्णा क्रिष्णा बुलाया मा? बेटा, मैंने इसमें पांच रुपे रखे थे तुने लिये हैं क्या बेटा? मा, मैंने लिये थे वो लिखने के लिए पेन लेना था इसे लिए तुने लिखने वाली पेन के लिए पैसे लिए? ठीक किया, कोई बात नहीं अरे बेन जी, कबसे दूप में खड़ा हूँ? जल्दी आये ना? दो मने टुको आ रही हूँ भाया, मैंने जो पैसे रखे थे मेरे बेटे ने उससे पेन खरीद ली जब अगले हफते आओगे तब मैं इसे खरीद लूँगी अभी से ले जाओ अगले हफते आपके पास नोटों के बढ़नल रहेंगे क्या? छे, पैसे नहीं रहते तो लेते क्यों हो? जाओ यहां से बेटे ने पेन खरीद लिया जैसे पन लिखकर पुरी दुनिया में नाम रोशन करने वाला है उस दिन मैंने मा को रोते हुए देखा मा को ये दुख नहीं था कि वो बिंदिया ना ले सकी लेकिन किसे ने उसके बेटे को भला बुरा कहा था इसलिए उसकी आँखों में आशू थे और उन्हीं आशूं को पोचने का मैंने फैसला किया इंटर एक्जम पास करके मैं कॉलिज में आया राधा ने भी मेरे साथ एंटरमेडियेट में एडमिशन लिया राधा यह फूल तुम्हारे बालों में बहुत अच्छा लगेगा राधा सच में हम थैंक यू राधा को दिया हुआ वो फूल तो मुर्शा सकता है लेकिन राधा पलटकर मुझे जो स्माइल देती थी ना वो कभे मुर्शा नहीं सकती मैं कम इन सर्व कम इन यह मेरी सीट है मेरी सीट है मेरी सीट है क्रिष्णा रुको क्या हुआ क्रिष्णा तुमने मुझे जो भूल लाकर दिया था वो अब तक मुर्शाया नहीं है कहां से लाए थे तुमेंसे हम वहां से हम क्रिष्णा मुझे भी वहां लेकर चलोगे प्लीज हम रदा फिसलन है देखकर क्रिष्णा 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 राधा क्रिष्णा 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 झाल झाल युआ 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 प्रश्चना तू क्या बेबकूफ है यह वह सूसाइड पॉइंट है तू से वहां क्यों लेकर गया अरे इसलिए गौवर्मेंट ने वहां डेंजर प्लेस का बोर्ड भी लगाया हुआ हम लोग वहां गये भी और वहां वहां भी आगये तो अब तुम लोगों को क्या प्रॉब्लम है अरे तू उसे वहां लेकर गया ना इसी वज़े से उसे फीवर आ गया तब तू राधा को देखने जाना पड़ेगा पर कैसे जाओ सरोजा बाजार जाकर बैंगल लेकरा हां और क्या था हां कड़ी पत्ता भी लेकरा दस रुपे में क्या क्या आएगा मा जितना आएगा उतना हिला ना टिंग टिंग ममी हां पूरी दुकान हमारे घर पर आ गई मा दुकान हमारे घर कैसे आ सकती है क्रिश्ना राधा का क्लासमेट हूं अंदर आ जाओ बेटा बैठो राधा क्रिश्ना आया है तेरा क्लासमेट कॉफी लेकर आएगा देख क्या रही हो अंदर लेकर जाओ बहुत अच्छी है सबजिया फ्रेश है ना थैंक यू सब कुछ हमारे खेत का है हम लोग उगाते हैं ओ ऐसा आपके खेत में ऐसे किलो किलो में सबजियों क्या किलो क्या क्विंटल क्विंटल उगती है यह तो ऐसी बांध कर आगया था जाओ जाओ अंदर लेकर जाओ ऐसा हम में विंटल क्विंटल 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 काफिलो ना कृस्णा तुम्हें बु kicks राया क्या अब ठीक हूं अ ठिर कॉलेज कब से आओगी कल से ही आजाओगी मैं चलता हूँ आउंटी मैं चलता हूँ आउंटी औरे बात बन गई बात बन गई यहाँ हलो यह बता ला आप खेटे सबजी के साथ-साथ वजन भी होगाते हैं क्रिष्णा नदी के पास सब का बैठकर लंच करना बहुत अच्छा लगता था कि कुसुम तु अंड़ा खा रही है तु तो बजटेरियन है ना अरे यह मेरा टिफिन नहीं है सुधा का है रोज आलू बैंगें बिंडी लॉकी खाकर बोर हो गई थी इसलिए आज से सब खाना शुरू कर दिया क्रिष्नाउ haw के बोलो राधा मैं कभी ब्ले कर नियाता हूँ राधा जब सभय घर से निकलता हुो दो पर का कहाके निकलता हूं और यहो हो कि अ राधा वो वहां क्या लिख रहा है अपनी श्रद्धा मैं कुछ समझा नहीं हम लोग भगवान की पूझा क्यों करते हैं क्योंकि हमें उन पर विश्वास है कुल देवी के पास ही जाकर सब बचों के लिए मनत क्यों मांगें क्यों उन पर विश्वास है यह भी वैसा ही है यहां के लोगों को इस नदी पर बहुत विश्वास है पर्थर पर अपनी इच्छा लिखने से पूरी हो जाती है सच में विश्वास करो क्रिश्णा जब मुझे भी कोई दुख होता है तो मैं भी यहीं आकर इंसे कहती हूं और यह सुनती भी है और फिर अ यहां की शादी हो जाए आस्था का ना कोई धर्म होता है और नाहीं जात्पात आपका विश्वास ही सबसे बड़ी आस्था है कि यहां के लोगों को इस नदी पर बहुत विश्वास है पथर पर अपनी इच्छा लिखने से पूरी हो जाती है आज तो मैंने अपने दिल की बात लिखती है अब उस दिन का इंतजार है जब राधा अपने दिल की बात इस पर लिखेगी जगे मेरी है यह जगे मेरी है तुचल मैं आठी क्रिष्णा हो चलो ना लेंज करते हैं हरे मैं अभी घर से खाना खाकरी आया हूँ तुम कर लो तुमने खाय लिया ठीक है कि अग्या हुआ कि अरे क्रिष्णा बारिश बहुत तेज हो रही है समभल कर जाना ठीक है बाबु भाई कि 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 हुआ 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 है कि यह रहे पुन जादा उबाल मार रहा है तेरा आप क्या बात कर रहे हो मैं कुछ समझानी भाया हमारे लड़के की बीच में क्यों आ रहा है हाँ जगा उसकी है भाया अगर कोई गल्ती हुई तो मैं माफी जाता है भाया मैं फिर कभी उस जगे पर नहीं बैठूँगा जान पत्तर भेग के मारो यह जगे पी मेरी रादा पी मेरी अरे तू चिंदा क्यों करता है हमें देखते ही भागया होता है जान देनी पड़ी तो दे दूँगा लेकिन राधा नहीं दूँगा चल अपने जान दे ही दे जान तुछे दे दूँगा तो राधा कैसे मिलागे है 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 क्या बोल रहा था है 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 हम भाई हमें माफ कर दो भाई अब हम लोगों को पता चलिया है भाई कि आप प्रेम करने वाले हीरो है और हम लोग विलेन है अगर तुझे जगा चाहिए थी तो जगा मांगता ना वो दे देता राधा का नाम क्यों लिया तुने है अगर करेगा तो जैसी तरी अभी धिलाई हुई ना वैसी दुबार दोली मुझे समझ गया मैं क्या समझ गया मेरी बट्टी गुल है बस अब बहुत हो गया मैं और इंतजार नहीं कर सकता क्या सिर्फ लड़की लड़कियों से प्यार करते हैं लड़कियां प्यार नहीं कर सकती तुम्हारी आँखों में देखने के बाद मुझे यकीन हो गया है कि तुम भ करने से भी डरती हो भला क्यों हम ऐसी लड़कियों के लिए देवदास बन जाएं खर छोड़ो ये सब हमने दिल ही दिल में एक दूसरे का होने का फैसला कर लिया है क्योंकि हम प्रीमी है ठीक है मैं ही पहले बोल देता हूँ और पहला वर्ट करेक्ट है आगे बोलो बोलो अरे क्या हुआ तुझे एक पेच का डायलोग तुने फटा फट बोल दिया और ये तीन शब्द तुझसे बोले नहीं जा रहे है यार तु समझ क्यों नहीं रहा डिरेक्टर आने वाले हैं ये ड्रामा नहीं मेरी लाइफ है यार ये सुनना ए क्रिष्णा क्रिष्णा सुन ये सिर्फ ड्रामा है यार लेकिन मेरी लिए टो लाइफ है और मैं राधा से पहली बार ये शब्द बोलने चाह रहा था जब भी मैं उसे ये शब्द बोलू तो उसे मेरे प्यार को एक्सेप्ट करना चाहिए और तबही मेरे बोनने का मतलब होगा एम स्री यार अई तुम मिडल क्लास प्रेमी ऐसे ही होते हो तुम्हारी लव स्टोरी सुनने के लिए अच्छी है प्यार करता है तो इक्रार भी कर वरना उसकी शादी कहीं और हो जाएगी और तू ऐसे ही रहेगा मैं कहा रहा हूँ तेरी उम्रे ऐसे ही बीतेगी कोई डायलोग बोलने वाले को ढूंडो रहे है चंदू आयलवी बोला डायलग मैं बोलता हो ना तू बोलेगा हलो यह लव सीन है तुम्हारे वेट को सूट नहीं होगा अरे तो क्या हुआ ट्राई तो करने दो मुझसे मोटे लोग प्यार करते हैं मैं तो पिर भी पतला आयक कर लॉव करने का मतलब पता है तुम्हें हां पता है लाइक मतलब अंगोटे का ठेंग और लॉलीपॉप लॉलिपॉप अर नहीं तो क्या आखिर ड्रामा में करना ही क्या है सरकस की बंदर की तढ़ Hm ... सब्भी साल कालना है अगर किसमत अची रही है Leonardo would를 अए तो प्यार I love you का मतलब ये नहीं होता कि मैं तुझसे प्यार करता हूँ, इसका मतलब होता है कि मैं जिन्दगी भर तुम्हारे साथ रहूंगा, नाटक में भी मैं तुम्हें ये नहीं बोल सकता, क्योंकि मेरे हिसाब से साथ जीने से लेकर साथ उमरने तक का वादा होता है, और इसलिए ये नाटक करते हुए भी मैं तुम्हें सच्चा ही नहीं बता सका था, मुझे माफ कर ना, मा, मैं कॉलिज जा रहा हूँ मा, ये क्या बेटा, आज तो तेरी चुट्टी थी ना, आज कॉलिज में मुझे बहुत ही इंपॉर्टन एक्जाम देने जाना है मा, इसलिए मैं जा क्रिश्ना, क्रिश्ना, अब क्या हुँ अमा, रात बर जाकर तुन्हें पढ़ाई की, इतनी मेहनच से ये लिखा था, और तो इसे ही बूल कर जा रहा था, कोशन पेपर में नहीं सवाल आ गया तो ये ले लेके जा, लेके जा बिटा, मैं घर जाकर भगवान से प्रातना करूंगी तो एक्जाम में पास हो जाए, हाँ, जा बिटा जा, वरना एक्जाम में लेठ हो जाएगा, जा बिटा, जा, हाँ, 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 आज कॉलेज नहीं गए, एक छोटी सी प्रॉब्लम है, कैसे सॉल्व करनों समझ नहीं पा रहा हूं, इसलिए, प्रॉब्लम किसकी है बताओ, मैच्स या केमिस्ट्री की, तुम ही मेरी प्रॉब्लम हो, हाँ, अब, मतलब तुम्हारा पसंदिदा सब्जेक्ट है यह बोलना चाहता था, मैंने अपने तरीके से तो सॉल्यूशन निकाल लिया है, तुम पढ़कर बताना कि यह सही है या गलत है, शौर, मैं देखकर तुम्हें कल सुबै तक बताते हूं कि तुम्हारा सॉल्यूशन राइट है कि यह रोग, ठीके ना, ठीके मैडम, यह कोई बड़ा इश्यू नहीं है, मैं देख लोगा आप जाहिए लेकिन सर, देखिये मैडम, यह कॉलेज है, यह स्टाफ का लीव लेटर लिखना और स्टुएंट्स का लव लेटर लिखना एकदम कॉमन है, आप टेंशन मत लीजिए, यह प्रिंस्पल हमेशा यही देखता आया है, अरे, यह सेक्शन में से कृष्णा को बुलाओ सर, यह क्या है, यह तुने ही लिखा है ना, मैं कौन वने का करोड़ोपती का सवाल नहीं पूछ रहा, बस तरी रैटिंग है, यह कंफर्म कर रहा हूं लेटर सर, कौन सा लेटर है, लव लेटर सर, किसको लिखा था, लड़की को, ज्यादा चालाक मत बन, हमारे इस कॉलेज में डेड़ सो लड़किया है, किसको लिखा था यह बता, राधा को सर, नाम लेते वे तेरी आवाज में बड़ी कशिश पेदा होगी, कहीं ज्यादा लेटर उसकी मा के हाथ लग गया, राध भर सो नहीं पाई वो, आरे राधा, आरे राधा, आसो मा की शरद रात्री, रासलीला है ब्रिज में, रासलीला है ब्रिज में, राधा भी तुझसे प्यार करती है, क्या? यही तो डाउट है सर, मतलब तुम लोगों का ट्रू लव है, है ना? लेकिन इस बात का क्या सुबूत है तेरे पास? एविडेंस यह है कि, वो मुझे देखकर पलट के मुस्कुराती है, सामने आती है तो बात करती है, नोट्स भी मांगते ही दे देती है सर, और इतना ही नहीं सर, मैं फूल देता हूं तो वो अपने बालों में लगा लेती है, जब मैं लंच बॉक्स लेकर नहीं आता तो बात अच्छी कॉफी पिलाती है सर, यह तो लव ही है ना सर, क्या दिया, क्या लिया, क्या खिलाया, क्या पिलाया, यह कोई सुबूत नहीं है, राधा ने तुझे डारेक्ट I love you कहा है क्या, मतला देखने से पता चलता है तो बोलने की क्या ज़रोत है सर, आप इस बार में क आओ मेटा राधा, तुमसे बहुत ही छोटा सा काम था, जी कहिए सा, मैं आजकल एक नौवल लिख रहा हूं, उसका सब्जेक्ट है love, उसमें मुझे कोई छोटे-छोटे डाउट्स है, आज की यंग जनरेशन, लव के बारे में क्या सोचती है इस बारे में मुझे जानकार ही चाहिए, तुम कॉलेज की टॉपर होना, इसलिए मैंने तुम्हें बुलाया है, तो लव के बारे में तुम्हारा क्या ओपीनियन है, तुम कुछ गलत मत समझना बेटी, मैं तो सिफ इन्फॉमेशन के लिए पूछ रहा हूँ हमारी फैमिली बहुत गरीब है सो, माने तकलीफें जहल कर मुझे किसी तरह बढ़ा है, अब सिए बनना ही मेरी जिंदगी का लक्ष है, और रही बात प्यार की, तो मुझे तो सिर्फ एक ही प्यार पता है सो, और वो है पिता का, लेकिन अब वो नहीं रहे, अब माहीं सब क कुछ है, तुम्हारा मतलम है समझ गया, तुम्हारी नजर में बाप का प्रेम बढ़ा है, उसके अलावा और किसी का नहीं, और माहीं तुम्हारी बात सुनके मुझे सब कुछ एक दम क्लियर हो गया अब तुम जा सकती हो, बेटी चलो जाओ, आजा रे कृष्णा, आजा र लाव करने चला था तो चल अब तू मुझे लव की डेफिनेशन समझा दे लव क्या है पता नहीं- लाइफ क्या है पता नहीं- फ्यूचर क्या है कुछ पता लेकिन नोट बुक से पेज भाड़ कर लव लेटर लिखने में बिल्कुल नहीं सिक चाते हो कृष्णा सचिन तिंदुलकर को भी लव हुआ था पर एक बात सुन ले वो बैट फेक कर किसी के आगे पीछे नहीं भागा फिल्मों के पीछे नहीं भागा वो अपने लक्ष के पीछे भागा कब के पीछे भागा ग्राउन में भागा प्रैक्टिस पर प्रैक्टिस की और से पुरी दुनिया में famous हो गया और उसके बाद उसके पास प्यार भी आ गया मैं अपने experience से बता रहा हूं सुन smoking is injurious to health, alcohol is injurious to health ठीक वैसे ही ये लव नाम की चीज है ना this is also injurious to youth ये उसे बिगार देता है ये शब्द love love का मतलब है lots of varying emotions जब उम्र बढ़ जाती है ना तो love you के मतलब भी बदल जाते हैं और जब मतलब बदल जाते हैं तो लड़की भी बदल जाती है आज राधा है कल सीता होगी परसों गीता होगी और उसके बाद हो सकता है परीता आ जाए और आखिर में दिल तूट जाएगा पहले लक्ष हासिल करो उसके बाद प्यार करो प्यार करने के लिए अपने जीवन के लक्ष को बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए यह जिंदगी भी तुमारी है फैसला भी तुम्हें ही करना है आ आ आ आ आ आ आ आ आ क्रिश्ना खाना खाने आजा बेटा आप भी आजाए आ रहा हूं तो बताओ आज क्या लाई हो घर में सबजी नहीं थी तो तो की चत्नी बनाई है इसी क्राम साला बेनाकि क्रिश्Не तेरे मस्टर जी आये थे क्रिश्नाmotor जोना प्राने काहा टेरी फोटो पेपर में मैं चिप जर्ड देख तो बेटा फोक्रा यह क्या कांड कर दिया सिर्ड Tradition पापा, रिजर्ड में मुझे सेकंड रैंग मिला है पापा, इसलिए मेरी फोटो पेपर में छपी है, अब मैं इंजिनेरिंग करना चाहता हूं पापा, सेकंड रैंग आया है तो मुझे फ्री में सीट भी मिल जाएगी पापा, अरे आगी की पढ़ाई किसली, हमारी जायदा हमारी मिलकियत, हमारा सब कुछ तो एक खेत है, पेट भर के चटनी रोटी भी खा रहे हैं, सुखी है ना हम लोग, बेटा, इस जमीन पर भरोसा कर, ये कईयों का पेट आराम से भर सकती है, अगर तू पढ़ाई करेगा, तो दस लोगों का खर्चा तुछ पर लगाना पड जाए, आप इसे पढ़ने दीजिये ना, अगर जादा ज़रूरत पढ़ी तो थोड़ी सी जमीन बेच देंगे हम प्रिंसिपल के कहने के मुताबिक मैंने लक्षय चुन लिया और एंजिनेरिंग कॉलेज जॉइन कर लिया तुने भी यही कोने जॉइन किया हां क्या बात है कोई टेंशन ही नहीं अब तो अब साथ बैठके पढ़ाई करेंगे अब तो अब तो हम कॉलेज में आगे हैं अब हमें बैट बॉल खेलने से कोई ही रोग सकता समझाना अब लड़कियां तो देख एक सेक हैं अब यह सब शेहर की लड़कियां अगर उल्टा सीधा बोला ना तो सीधा कान के नीचे पड़ेगी अरे तेरा भाई फास बोलो रहा है अब देखता रहा है विकेट कैसे गिरते हैं ए देख खुशी ने अपनी कमेंटरी स्टाट कर दी अब फाइनली मैं तुम्हें आखरी आफट खेलो हाथ जाड़ो और चलते बनो कितना सिंपल हो गया है लेकिन खेलते वक्त हैलमेट जरूर पहनना चाहिए हैलमेट किसलिए बैटिंग के दौरान सेफ्टी चाहिए ना तुझे क्या बूस्ट वंगवा के दूँ जाने दो भाई वो मुझे मार डालेगा अरे मै मैं तुझे बॉक्सिंग करने थोड़ी कह रहा हूं उसके पास चाह और उसके सिर में ऐसे करके मार बस इतने ही करना है मुझे जाने दीचे तु यह कॉलेज के लायक नहीं है एक काम कर अपने गाउं वापस चला जा बाई जड़ा दुबला पतला है संभल कर मारना क्या रहे है तेरी तो प्रेल है क्या हो अपनी गल्फरेंड खुशी को देख अरे ये साल भी वही अभे हिस्ट्री बन चुकी है यार पोर हो गया हूं मैं कोई फ्रेश चाहिए एक दफ फ्रेश समझा क्या यार अगर कोई फ्रेश भी आ गई तो भी क्या होगा मतलब मतलब तु टाइम पास करेंगा फिर उसे छोड़ देगा इससे अच्छा कोई सीधा साधा लड़का उसे मिल जाए ओ बावा नेया बकरा देखो तो हां तुझे बुला रहा हूं इतरा कौन से काउं से है कृष्णापूर से और यह बापरे वहां से आया है एर बस से आया या पेर बस से अचा ठीक है एक काम करेगा क्या वो बेचारी कृष्णापूरम से अपने राज की उमीद में वो ग्रीन ड्रेस वाली वहां वेट कर र राइगिंग कर रहे हो सौरी भाई मैं यह नहीं कर सकता तो फिर उदर जो खड़ा है ना जा और उसे टपली मार के आ कि भाई क्या कर रहे हो वह तो बॉड़ी बिल्डर है उसकी क्या इज़त रह जाएगी दूसरा कोई काम बताओ मैं करूंगा अच्छा तो जिस बस से आय भाई ऐसा मार की मुझ फट जाया सालिका अच्छा सॉरी बॉस एजी समझा होगा लेकिन गलत है क्या हुमारा यार क्या वजन-दार पैंच था कैमपस में मैं हमश्या टोपर को ही सिलेक करती हूं और इसिंस कैमपस में मैं तुम्हें अपने लिए सिलेक कर रही हूं ओपन ओफर है लाव यू बाई यार तो उसे चुटकारा पाना चाहता था ना उसका पंच देखकर उसने तुछको छोड़ी दिया तु इस तरह से मेरी जिन्दगी में शामिल है अंदर सब सो गए है क्या हम लोग सब सो गए गड़ गड़ पर तुम क्यों जाग रहे हो सार वो क्या है ना आप आए तो कोई आपको जवाब देने वाला चाहिए ना इसलिए मैं जागा हुआ हूँ सार बहुत होशी आ रहे यार तू हां हास्टल रूम को बार रूम बना दिया है हुआ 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 है शरावत सबता दो मुझे मारने में किसा आद्मी का हाथ था यहां पर यहां पर किस आधमी को लिख रहा है सेल्फ अटेक सेल्फ अटेक तुम सबने मुझे क्यों महा रहा देखिए सर जब हम लोग यहां पर बैठ कर मीटिंग कर रहे हैं और आप बीच में कर देंगे तो हम भी आपको डिस्ट आप करेंगे वह कैसे क्या कर रहा है सर पढ़ा ही कर रहा हूं सर अच्छा फोन पर चैटिंग कर रहे हो या लैप टॉप पे वह देख रहे हो नहीं सर सच में पढ़ा ही कर रहा हूं क्या बात है तुम तो सच में पढ़ रहे हो देखकर अच्छा लगा कीचर के बीच में एक कमल का फूल देख रहा हूं पढ़ो बेटा अगर यह चाहिए होगा तो बताना सर अरे वह नहीं बेटा टी बिस्किट डूज जो चाहिए मुझे बताना जब भी चाहिए लाकर बड़े आदमी बनोगे तुम पढ़ो बेटा पढ़ो अरे पाप्रे सर क्या हो सर आप ठीक तो है ना स्वीट मेमरेज साल पूरा होते ही वो चले जाएंगे वो मुझे याद रखेंगे लेकिन मुझे तुम हमेशा याद रहोगे पढ़ो बेटा पढ़कर फस्ट हो अरे प चंदू क्रिष्णा है तु यहां क्या कर रहा है यहीं पर एंजिनियरिंग कर रहा हूं मैं कितने दिन होगे तुझे मिलकर अच्छा तु हैदराबाद में क्या कर रहा है फिल्मों में असिस्टेंट डिरेक्टर का काम कर रहा हूं अपनी कहानी तो रेडी कर ली बस प्रड्यूसर ढून रहा हूं चला कॉफी पीते हुए बात करते हैं क्या चाहिए दो कॉफी देना एंड कॉफी नहीं यार भूक लगी है दो दिन से कुछ खाया नहीं है खाना स्राट कर यार चला पढ़ाई छोड़कर फिल्मों के पीछे भाग रहा है तो इतना पागलपन ज़रूरी है क्या क्रिश्ना पढ़ाई के बात डिसाइड करता कि मुझे क्या करना है डिरेक्टर बनना तो मेरा बच्पन से सपना था रामायन, महाभारत, भकवत गीता इन सब से ग्यान लेके आ अरे तुझे पता है क्रिश्ना राधा राधा भी यहीं है है अच्छा तो वो यहां है अरे एक मिनुट रुक अरे नहीं क्रिश्ना रख ले भाई काम आएंगे तेरे अरे चंदू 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 राधा कौनसे कॉलेज में कोटी विमन्स कॉलेज कोटी विमन्स कॉलेज क्रिश्ना राधा कि अगर तो यहां क्यों बैठे हो किताबों के साथ ही पैदा हुए थे क्या चलो चलो ना कुशिए कहां जाना है हानीमून पर जाना है चलो आजाओ लड़किया ऐसे बोलती है मुझे बॉइफें को गिफ देना है जो तुम्हें स्लेक करना है यह लिए करना है यह लिए करने का रीजन तो बता सकते थे ना यह लिए करने का रीजन तो बता सकते थे ना ऐसी कोई बात नहीं है रहाधा एंजिनेरिंग कर रहा हूं और यहीं पर होस्टल में रह रहा हूं गाओ जाने तक का टाइम नहीं मिल रहा है मुझे अगर हमारी फ्रेंड्शिप तुम्हारी पढ़ाई के बीच में आ रही थी और इसलिए तुम मुझे अवोइट कर रहे थे तो ठीक है कृष्णा तुम ऐसी बात क्यों कर रही हो रहा था मेरे पढ़ाई का इंस्परेशन तुम ही हो अच्छा तुम एच्छे में फर्स्ट तो फिर तुम एंजिनेरिंग छोड़कर बीकॉम क्यों कर रही हो तुम्हें तो पता है ना कि मेरा एम सीए बनना है तो फिर उस शोरूम में पापा की जो पैंशन आती है उसमें घर और बहन की बढ़ाई का खर्चे निकल सकता है हॉस्टल की फीज महां के उपर बोच न ब क्रिष्णा लेट हो रहा है चले क्या चलता है तो यहां बैठे हो मोबाइल शॉप में मेरे साथ गायता थे फिर वहां से गुल हो गए कौन थी वो सेस गल या कॉल गल गल उसके बारे में एक शब्द गलत बोलाना तो मार डालूंगा वो मेरी चान है और सुनों तुम जैसे कितनी भी आया और कितनी भी जाया लेकिन मैं उसके अलबा किसे के बारे में नहीं सोच सकता तो मेरी चाहत मेरा इंस्पिरेशन यह पढ़ाई बे मैं उसी की मझे से कर रहा हूं आए लव हर कि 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 अलो कि अर्था बोलू। कि अर्था बोलू यह रदा बोलू। कि रदा यहां? नहीं मिनिट चलते हैं इसका बना दीचिये बना टीचिये त्थान्कु वेलकम और अब्दुलकलामसर ने कहा है एम के बिना हम कुछ हासिल नहीं कर सकते अब्दुलकलामसर मतलब मेरे आइडिल क्योंकि वही है जो जिन्होंने यूथ को इंस्पायर किया है ड्रीम बू नहीं जो सोने के बाद आए ड्रीम वह है जब को नीन ना आने दे जब तक वह पूरा ना हो जाए और वही ड्रीम मैं तुम्हारी आखों में देख रही हूँ अमेरिकन कंपनी में जॉब करनी है तो ये बुक्स उम्हारे लिए बहुत हेल्पुल होंगी मेरी फर्स्ट मन्त की सालरी से ये चोटा सा गिफ्ट हम्हार इस वक्त राधा का फोन हलो राधा क्या हुआ है मा की कंडिशन बहुत सीरियस है फोन आया था इसलिए गाउ जा रही हूं लेकिन तुम्हारे एक्जाम स्टार्ट हो रहे है ना एक्जाम से स्यादा मा इंपॉर्टंट है ना इसे गाउं जाने के लिए निकल ही गई थी लेकिन दिल किया कि एक बार तुम्हें बता दी जाओं इसलिए फोन कर दिया चलती हूं Krishna, मान लगा कर बढ़ना राधा जब जब मेरे करीब आई तब तब किस्मत उसे मुझसे दूर ले गई और उसकी यादे मेरे दिल और दिमाग में और गहरी होती चली गई क्या रे तुझे कॉलेज के अंदर और कॉलेज के बाहर एक चाहिए क्या ठीक है, हम लोग एक मांडवली करते हैं मैं अपनी गल्फरेंड तुझे देता हूं और कल राज जिसको तुने टाटा किया ना वो मुझे दे दे ठाहिए पल्फरेंग यूँ पर अर मुझे यह आय पर बच्पर इसका है कि अज़ यह है अर्य यह कि रह कि अब वार ने ने भी छोड़ दिया ना आपामार पिड नहीं करेंगे प्रॉमिस हुआ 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 है है यह प्यार जो है ना यह कोई एक्सचेंज करने वाला खेल नहीं है प्यार करता है तो सिर्फ प्यार कर आज के बाद अगर राधा का नाम भी लिया ना हटुआ हुआ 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 एजुकेशन कंप्लीट होना यह था कौर्टर फाइनल जॉब जॉइन किया यह था सेमी है उसकी याद में उसकी दी हुई बुक्स बढ़ता रहा और वही मुझे हल्फुल साबित हुई मैं इंटर्व्यू में सेलेक्ट हो गया अमेरिकन कंपणी में मुझे जॉब मिल गई मेरी लाइफ का फाइनल में चीद गया और अब मुझे मेरा प्यार हासिल करना था तुम्हारे नए प्रजेक्ट के लिए अमेरिका से बहुत अच्छा रिस्पॉंस आया है है हेड ऑफिस अरजेंट्टी तुम्हें अमेरिका भेजना चाहती है तुम अपने तैयारी कर लो दिस इस यूर चेक और चाचा जी कैसे हैं आप हाँ मैं एक दम बढ़िया हूँ अरे कृष्णा इतनी सुबह सुबह सब कुछ ठीक तो है ना बेटा हाँ पापा यह रही आपके बेटे की पहली कमाई पूरे एक लाख रुपय हाँ आज तक अपने बहुत मेहनत किये पापा अब इन बकरियों को बेच कर आराम कीजिए क्रिश्णा आज तेरी लाख रुपय की तनखा आए तो इन सब की वज़य यह बकरियां है जब इनसान के अच्छे दिन आते हैं तो उसे पुराने दिन भूलने नहीं चाहिए और मेरे लिए यह बकरियां बिल्कुल तेरी तरह हैं सॉरी पापा चल छोड़ ना तू घर जा बेटा मैं इनने जरा चरा कराता हूं कि माँ माँ कि आए कृष्णा कि महाँ कि इन कप्रों में कितना अच्छा लग रहा है बेटा आप बैठा में बढ़ जाओ मैं कोई महमान नहीं हूँ बलकि तुम्हारा बेटा हूँ यह देखो मा तुम्हारे लिए बनार सी साडी लाया हूँ पैन ले लिया पैन अरे जैसे पढ़ लिखकर बहुत बड़ा आदमी बन जाएगा क्या हूँ अच्छा अच्छान बन गवादमी अच्छान अच्छान राच। हम आपरी कर पारी कि ऑल दू पाराब्स हो जुबा घ्रभारी कि अले लुबा लुबा इनुम पारा है कि अले लुबा चारा जय को जुबा नहीं हो इंग सर, नमस्ते सर, तुम कौन हो बेटा, सर, आप शायद मुझे भूल सकते हैं, लेकिन मैं आपको नहीं भूल सकता, इंटरमेडियेट में था तब मेरा हा बटक गिया था, आप ही ने मुझे रास्ता बताया था, आज आपकी वज़े से मैं इस मुकाम पर पहुचा हूँ सर, और कमपनी ने मेरा प्रमोशन किया है सर, और मुझे अमेरिका भी भेज रही है, मेरी कॉलेज में पढ़ने वाला स्टूडेंट, आज अमेरिका में इतनी बड़ी पोजिशन पर पहुच गया है, यह देखके मुझे बहुत खुशी हो रही है, आल दे बेस, गड़ ब्लेस यू सर, एक कॉफी पिएंगे मेरे साथ, क्यों नहीं पिऊँगा बेटा, जरूर पिऊँगा पिलाओ, चेर्श, यह क्या सर, कॉफी पिने के लिए कहाँ, तो आप यहां लेकर आयो, अरे मैं कॉन सा रोज पीता हूँ बेटा, आज तो एक अच्छा ओकेशन है, इसलिए सेलिब प्यार की फ्रस्टेशन, शादी की फ्रस्टेशन, शादी की तो उसकी बहुत बड़ी फ्रस्टेशन, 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 बेटा, अभी तुमने मेरी मार्केट मे बहुत ज़्यादा तारीफ की थी, बता सकते हो कि उसकी क्या वजय थी, कुछ बोलो भी बेटा, पहले लक्ष हासिल करो, उसके बाद प्यार करो, प्यार पाने के लिए अपने लक्ष को कभी भूलना नहीं चाहिए, ओ, तो ये बात, बेटा, हम तो सब को सही बात ही समझाते ह कुछ लोग समझ जाते हैं, कुछ लोग नहीं समझते हैं, कुछ लोग जो सुनते हैं, वो तेरी जैसे बड़े बन जाते हैं, और जो नहीं सुनते हैं, वो मेरे जैसे बेवडे बन जाते हैं, और जो नहीं सुनते हैं, वो मेरे जैसे बेवडे बन जाते हैं, बाबू, साइ अब अब इस बुड़ाव सर रहा है सवाल वो पूछ रहा है जवाब मुझे देने है तो तू बीच में अपनी टांग क्यों आणा रहा है वैटाँ इंटरेंटमेंट कर रहा हूं अगर पब्लिक में बैटके बात करोगे तो पब्लिक जवाब देगी नहीं जवाब वो देगा जिसे सवाल पूछा गया है आप सवाल पूछिए तू कौन है भासकर पकड़ो तू बार के अंदर क्या फील कर रहा है फ्रस्टेट हो रहा हूं वो फ्रस्टेट हो रहा है क्या यह फ्रस्टेट हो रहा है क्या तो फिर यह बता कि तू फ्रस्टेट हो रहा है अब नहीं होंगा यह बार फ्रस्टेशन निकालने की जगह नहीं है सेलेब्रेशन की जगह एक बात बता आज के बाद अगर तू बार में यहां कर शराब नहीं पीगा तो फ्रस्टेट होगा गायत्री नागराजन को लिखावा मेरा प्रेम पत्र गायत्री मेरी प्रेम का मेरी प्रेम कहानी मेरी जिंदगी थी अलग कैसी हुए सर तब मैं एक बहुत मामूली टीचर था गायत्री के माबाप चाहते थे कि गायत्री की शादी किसी नामी डॉक्टर या इंजिनियर से हो ना कि मुझ जैसे किसी मामूली टीचर से उन्होंने मुझे बहुत जलील किया और कहा कि मैं एक मामूली टीचर हूँ, मेरी आउकात ही क्या है और उन्होंने गैतरी की शादी कहीं और करवा दी तब से ये लव लेटर मैंने संभाल के रखा है आज वो साथ रही तो क्या हुआ, उसकी यादें तो साथ है सौरी सर वैसे बेटा, तेरे प्यार का क्या हुआ? सर, जब पढ़ाई कर रहा था, तब आपने ही कहा था कि अपना फोकस लक्षे पर रखो और आज आप खुदी इस बारे में पूछ रहे हो बेटा, जब तक बच्चा चलना नहीं सीखता, तब तक माबाब उगली पकड़ के उसे चलना सिखाते हैं पर जब चलना शुरू कर देता है, तो फिर वो भागने लगता है, तो फिर गिरने का डर लगा रहता है दोनों ही बातें जायज है, उस हालात में वो ज़रूरी था, आज के हालात में ये ज़रूरी है जैसे वक्त बदलता है, वैसे ही प्यार का मतलब बदल जाता है, और जब मतलब बदल जाता है, तो लड़की भी बदल जाती है उसे प्यार नहीं कहते हैं, क्रिष्णा आप माइडियर शिष्ट तु जब भी आएने में देखे तो तुझे वही नजर आनी चाहिए जब तु आखे बंद करे तो वह तेरे साथ है तुझे यह एसास होना चाहिए क्या तुझे कभी ऐसा एसास हुआ है बेटा हर पल हर चगाप बस वही नजर आती है सर अब तेरी ल जय से मयाँ करें सब्सक्राइब तरु रहे खर नरी जर आता है रधा? तुम यहां आओ ना अंदर आओ बैठाना कैसी हो राधा मैं ठीक हूं मम्मी छोटी सब लोग ठीक है छोटी कॉलेज गई है तुम्हारी पढ़ाई कहां तक पहुची आओ सीए कर तुम क्या कर रहे हो कर रहा हूं सॉफ्ट्स जॉब कर रहा हूं कल ही मेरा प्रमोशन हुआ है और नेक्स्ट वीक में यूज जा रहा हूं कॉंगराट्स कृश्णा राधा छोटा सा गिफ्ट प्लीज लेओ थांक्स राधा मुझे तुमसे कुछ बात करनी है राधा क्रिश्ना कैसे हो बेटा ठीक हूं अंटी बैठो बैठो अरे राधा आए हुए महमाल से सिफ बाते ही करती रहोगी या चायनाशता भी खिलाओगी अरे मैं तो भूली गई भूलक कड़ कहीं अब लेकर आते हूँ मुझे माफ कर दो पीटा तुम्हारे दिल में क्या है मुझे अच्छे से पता है पर मेरा मेरा ये घर मेरी बेटी के सारे चल रहा है मेरी बेटी से मुझे बहुत उम्मीद है मेरे सपनों को बिखेरो मत बेटा अगर तुम इस बात पर अड़ जाओगे कि तुम्हें मेरी बेटी राधा ही चाहिए तो मैं और छोटी फास ही लगा लेंगे मैं तुम्हारे आगे हाथ जोडती हूं मेरी बेटी को बहुल जाओ राधा आ रही है अरे बेटा में एक बात तो तुमसे पुछना भूल ही गई तुम्हारे ममी पपा की तबियत कैसी है ठीक अटी खिशना कॉफी रहने तो मैं चलता हूं राधा क्या ओ ग्या कम कॉफी त झाल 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 पैसे में जल्दी देदूझा आपको देना है पचास हजार रुपे बागी कहां से देंगे निकालो यहां पर से जल्दी जो निकालो झालो यहां से यह गोल्ड मिड़ल और उसके अंदर का एक प्ले टिडली दादीमा यह लो बेटा बहुत भूक लगी और झाले ले नहीं दादी मेरे पास आपको देने के लिए पैसे नहीं है दादी पैसे देने की ज़रत नहीं बेटा तू बस पेट भरके खा मेरे बचे पेट भरके खा अरे ये क्या हजार रुपे दे रहे हो बेटा रख लीजिए दादी माँ नावर काम करूंगी फिर भी इतना नहीं कमाऊंगी मैं कहरा हूं ना दादी माँ रख लीजिए रख लीजिए अरे आधे आधे चलो आधे में मेडम अ अगया है नमस्ते अरे ये सब क्या है सिनू इसके क्या जरुदती मैं तुम्हारी क्लास मेट सुझाता हूं समझ गया अच्छा सबंदर आगे जंद रुवर दुसरे आगे कृष्ण भी रास्ते में आरा रहा आ रहा है है मैं जिस दुनिया में जीता हूँ उसमें राधा नहीं है पर वही मेरी दुनिया है यही सोचकर मैंने इतने दिन गुजार दिये उसकी जब भी याद आती थी एरपोर्ट की तरफ निकल पड़ता था लेकिन तभी उसकी मां के आंसु मुझे याद आते थे और कदम रुख जा कि आज भले कुछ भी हो जाए मैं अपने दिल की बात राधा को बोल कर ही रहूंगा लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं कि राधा की शादी हो गई हो नहीं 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 पर अगर शादी हो गई होगी तो नहीं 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 जांस ना यह गाहों बदला है और ना मेरे राधा बदली होगी यह मुझे अच्छा से पता है राधा सिर्फ मेरी है कृष्णा कृष्णा कैस थोड़ी हूं कैसा है तुमाई मैं तो मस्तु हूं यार कैसा है यार मैं बहुत अच्छा हूं हूं है यह थोड़ी खराब हो गई यार भाई सूट में क्या मस्त लग रहा है यार यार जल रहे है दमस्कार बेटा प्लीज सर नहीं मैं वही एबी स्रीडी वाला कृष्णा हूं सर यवेंकटेश्वर भख्मान का शरिंगार करने में काम आ सकता है यही आपको मिला हुआ गवरो है आपकी आपरु है संभाल कर रखिये बठी है सब तेरा ही इंतिजार कर रहे है किरिशना है किरिशना हमारे नेक्स्ट आ चुके है मिस्टे कृष्णा कृष्णा क्रिश्णा प्लीज कम आंधिडायस नमस्ते गॉड ब्लेस्यो पेश्टा है इस चंदू है हाई सुझाता हाई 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 हालो माइडियर स्टूडेंट्स यह आपके बल है आपकी आदे हैं आप लोग एक एक करके आईए और अपने अपने अधीद को शेयर कीजिए सबसे पहले सुझाता प्लीज पुझ्यनिय गुरुजी और मेरे प्यारे दोस्तो नमस्कार एक स्टूडन की सकसेस के पीछे एक टीचर का हाथ जरूर होता है और आज हमारे सारे गुरुओं को मैं मेरी सकसेस का पूरा श्रय देती हूँ दोस्तो अगर हमारे गुरुओं ने हमें सही वक्त पर डाटा नहीं होता तो आज हम जहां पर है तीरी नजर क्या राधा को ढोल रही है ऐसे गुरु मिलने के कारण अब हम हमारे बच्चों को भी अच्छी शिक्षा दे सकते हैं एक अच्छा नागरिक बना सकते हैं हमारी जिन्दगी में हमारे माबाप여 अलाबा अगर किसी और का श्रेष्ट स्दान है तो वो हम यार एक मेरे साथ्यों ने मुझे आज यहाने का मौका दिया, इसलिए मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया आदा करना चाहती हूं, थैंक यू अब हमारा कृष्णा दो शब्द कहेगा, क्रिष्णा सब को मेरा नमस्कार एक एम लेकर चलने वाला कभी-कभी आगे भी जा सकता है और पीछे भी रह सकता है, मेरी तरह लेकिन लक्ष हासिल करना जरूरी है, जो भी हम हासिल करते हैं, वो हमें शिक्षा देने वालों का बड़पन होता है मैं आप सबसे एक बात कहना चाहता हूँ मान लीजिए कि हम किसी भी रास्ते पर चल रहे हो उस पर कोई बड़ा सा एक पत्थर पड़ा होता है सब लोग उसे लात मारते हुए आगे बढ़ते हैं लेकिन एक शिल्पकार उसी को एक रूप देता है रास्ते में पड़े पत्थर को वो मूरती में तबदील करता है वही ठोकर मारने वाले उस पत्थर के सामने हाँ चोड़कर उसकी पूजा करते हैं लेकिन फिर भी उसे आकार देने वाले शिल्पकार को कोई नहीं पूचता और शिल्पकार भी कोई आशा नहीं रखता है वो दूसरे पत्थर ढूण कर उसे आकार देने में लग जाता है आज मैं एंजिनियर, सुज़त आईयस, चंदू डिरेक्टर, डॉक्टर्स, लॉयर्स, एंजिनियर्स हैं लेकिन हमें बनाने वाले सर, वो तो बेचारे कहीं पीछे की सीटों पर बैठे हैं और हमें तो पहुँचा दिया उन्होंने इस स्टेज पर माँ भाप अपने बच्चों को जायदाद बाटने में कम ज्यादा तो कर सकते हैं पर एक गुरू के पास जो विद्या होती है, वो कभी भी किसी विद्यार्थी को वो कम ज्यादा नहीं बाटता और यहीं उनकी महानता है इस प्रपंच में से हर किसी को कुछ ना कुछ बना कर वो लोग खुद जैसे हैं वैसे ही रहे और वो शक्स हैं मेरे गुरू गण और इसलिए आज मैं गुरूर देवो भवन नाम का ट्रस्ट स्थापित करना हूँ फ्रेंड्स आप लोग यह समझ रहे होंगे कि मैं अपनी लाइफ में सक्सेस्फुल हूँ लेकिन नहीं मैं फेल हूँ यह एंजिनेरिंग का जॉब अमेरिका में जॉब यह सब मुझे कैसे मिला एक लड़की की वज़े से एक लड़की की इंस्पिरेशन की वज़े से अगर वो मेरी जिंदेगी में ना आई होती तो आज मैं इस टेज पर ना खड़ा होता वो यहां आएगी मैंने सोचा था पर नहीं आई अपने प्यार को हासिल करने वाला ही लाइफ में सक्सेस्फुल होता है लेकिन मैं तो हार गया पूरी तरह से मैं हार गया इस स्कूल लाइफ की मेरी यादे और वो आएगी ऐसा मैंने सोचा था कबसे मैंने अपने दिल में कितनी बातें छुपा कर रखी थी उसके लिए ताकि कभी तो उसके साथ शेयर कर सकूं मैं अक्षरों को काली भैंस के समान मानता था लेकिन उसने मुझे रहा दिखाई अंधेरे से काली हुई मेरी दुनिया में वो एक रोशनी बनकर आई थी मैं रास्ता भटग गया था तो मुझे मंजिल दिखाई और वो खुद कई खो गई मुझे प्यार सिखाकर प्यार की परिभाशा ही उसने बदल दी मैं उसके लिए जान दे सकता था लेकिन वो तो अब तीर की तरह निकल गई अब तो उसकी यादे ही मेरी सिंदगी है चंदू एक बार राधा से मिलना है यार मैं इतनी दूर तक आया हूँ उससे मिलकर कम से कम एक बार बात तो कर लो प्लीज क्रिश्ना पता नहीं राधा किस स्तिती में होगी तू जाकर बात करेगा तो ठीक रहेगा क्या अगर उसकी शादी हो गई हो तो क्या तू सह पाएगा राधा को तू कितना प्यार करता है मैं जानता हूँ तू उसके दिल के बहुत करीब है तो अब क्या तू वो मिटाना चाहता है ऐसे ही रहने देयार ड्राइवर चलो का रुको का रुको क्रिष्णा क्या कर रहा है चंदू क्या हुआ देख राधा मुझे पसंद कर दिये यह महां लिखा है पällen यस क्रिष्णा वो राधा लिखा इसकी क्या गैरेंड़ है यहां के लोगों को इस नदीब बहुत विश्वास है पैथर पर अपने इच्छा लिखने से पूरी हो जाती है विश्वास विश्वास है मुझे चाहे किसी ने भी लेकिन मेरा विश्वास है राधा मुझे मिलेगी कृष्णा मा पर मुझे विश्वास है राधा मुझे जरूर मिलेगी चल गाड़ी में बैठ ए कार गुमा कहा था ऱुमा राधा है रद्धा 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 कि रद्धा रद्धा कृष्णा आओन बठो कैसी ओ रद्धा ठीक हुआ कृष्णा तुम कैसे हो मेरी गुडिया, दीदी के साथ अच्छे से खेली न, चलो, पापा बुला रहे हैं, ठैंक्स, राधा, चलती हूँ पड़ोस वाले दीदी की बेटी है, मेरे बिना रहती ही नहीं क्रिष्णा पकोड़े बनाने जा रही थी, कुष्टिर्र को खा कर जाना, ठीक है राधा, तुम्हारी मा, मा को कुजरी एक साल हो गया है, तुम सी ए बनना चाहती थी न, तुम्हारी एजुकुशन का क्या, मा की मौत के बाद, मैं अपनी पढ़ाई कांटिनियू नहीं कर पाई, क्रिष्णा तुम्हारी चोटी बहन भी तो थी, वो क्या कर रही है मेरी बहन को, मैंने बी टेक तक बढ़ाया, फर्स्ट यर में ही उससे एक लड़का पसंद आ गया, तो मैंने दुनों की शादी करवा दी तुम अमेरिका में सेटल हो गए हो, ये चानकर मुझे बहुत खुशी होई, क्रिष्णा, सब कैसा है वहाँ पर, तुम्हारा जॉब, तुम्हारी लाइफ बढ़िया है राधा, एक गिलास पानी मिलेगा मटका वहाँ पर है, प्लीज ले लो ना एसी बात नहीं है रहा था, एतनी दूर से आया हूँ, तो मैंने सुचा था कि तुम्हारे हाथों से एक लास पानी पीलूंगा आरे, सारी, क्रिष्णा, रुको, अभी देती हूँ यह दो पानी, क्रिष्णा यह दो पानी, क्रिष्णा राधा, यह पैर वो एक दिन मैं मा को हॉस्पिटल लेकर जा रही थी तब… मा क्या हो रहा है मा? और तब भगवान नहीं मुझसे मेरी मा को चीन लिया और साथ-साथ मेरा पैर चीन कर उझे अपभाहिज बना दिया राधब आच्टक मेन अपने दिल्की बाद्टिंसे चुबा कर रकिती बरब और नहीं चुबा सकता I love you Radha! I love you! I love you! I love you! I love you! अब आच्टक मेरी तुम्हारी सारी जिम्मेतारी मेरी है अब इसकी जरूत नहीं है चलो चलते है Radha और उनको मुस्कुराहट भी भगवान ही देता है मेरी बेटी ने अपने प्रेम का आखर तक इंतिजार किया और भगवान ने उससे आखर में मिलाया भी जो लक्षे को हासल करता है वो विजय कहलाता है और जो लक्षे के साथ प्रेम को भी हासल करता है वो परिपोर्ण विजय कहलाता है लाइफ के चैंपियन मेरे राधा और कृष्ण राधा की माँ जहां पर भी थी उनके आत्मा को शांती मिली बहुत अच्छी कहानी है बेटा थैंक यू वेरी मच सर लेकिन अभी वो राधा कृष्णा कहा है बेटा वो सीधी साधी राधा अब कृष्णा राजा की रानी बन गई है और वो आज के फंक्षन की हमारी चीफ ग तुम लोगों का वेट कर रहे हैं सब लोग हाँ प्लीज आओ रेडी हो ना तुम हाँ रेडी सर सर आने के लिए शुक्रिया है अल बेस चंद्रो थैंक यू सर कृष्णा क्याम्रा का स्विच अन करो साउंड रोलिंग स्टार्ट कैम्रा क्लाप रामालक्षमी सिने क्रिश्णा माने मिलाये दो दिल मुहरत शॉट आप जानते हैं सबसे किमती चीज क्या होती है सबसे किमती चीज होती है महबबत और जब सची महबबत मिले तो उसके लिए कुछ भी कर गुजरना चाहिए उसी में प्यार की जीत है